हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं कक्षा 7 का English का कंप्लीट सॉल्यूशन एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका का। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, तो वहाँ से जाकर आप चेक कर सकते हैं अन्य सब्जेक्ट का सॉल्यूशन। आइए शुरू करते हैं। देखिए आपका हम करने वाले हैं शुरू से, यानी पेज नंबर कौन सा है, पेज नंबर है 58, ठीक है। और इस वीडियो में हम कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे, तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। पाठ का नाम है द रेनबो। रेनबो मतलब होता है इंद्रधनुष। आप देखते होंगे कि बरसात के बाद जो, अ, मौसम होता है उसमें यदि हम सूर्य की तरफ पीठ करके खड़े हो जाएं तो हमें इंद्रधनुष दिखाई देगा, ठीक है। तो आइए चलते हैं, इस पर बेस्ड क्वेश्चन है, देखते हैं। Where do the boat sail, मतलब नाव कहाँ तैरती है, तो ऑन the river, है ना, क्योंकि ये अति लघु उत्तरीय है इसलिए इसको छोटे ही आंसर देंगे, मतलब कि कहाँ पर, नदी, नदी के ऊपर, ठीक है। Where does the cloud sail, बादल कहाँ तैरते हैं, अक्रॉस द स्काई, आसमान में। Name the poet of the poem the rainbow, rainbow के कवि कौन है, तो क्रिस्टीना जॉर्जिना रोसेट्टी, ठीक है। अगला क्या है, एक या दो वाक्य में उत्तर दें, जैसे कहा गया है पहला, what is the prettiest than boat and sail, मतलब बोट और सेल से भी ज़्यादा प्रेटिएस्ट कौन है, तो बच्चों the cloud are the prettiest than boat and sail, और जो बादल हैं वो उनसे भी प्रेटिएस्ट हैं। Rearrange the word in the line poem rainbow, rainbow में एक लाइन है, कोई पंक्ति है, इस तरह से जमी हुई है, उसके जो शब्द हैं इधर उधर हो गए हैं, आपको सही से जमाना है, तो इन शब्दों को इस तरह से जमा सकते हैं। There are bridge on the river, मतलब नदी के ऊपर एक पुल है, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। और नेक्स्ट पेज पर है आपका क्या, write the rhyming word. Rhyming word मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि बच्चों तुकबंदी वाले शब्द होते हैं, जैसे कि सिंग का रिंग, ठीक है, इस तरह से, जैसे हाल, चाल, ढाल, माल, इस तरह से एक ही ध्वनि उत्पन्न होना चाहिए। जैसे बेक का हो जाएगा केक, किंग का सिंग, सेट का मेट और हैन का पेन, ठीक है। आप अपने हिसाब से कोई भी लिख सकते हैं। इधर आपको कलर भरना है, ठीक है, कलर आप खुद भरें। जहाँ पर रेड है तो वहाँ पूरे पर रेड भरें, फिर आपको नारंगी, फिर पीला, फिर हरा, नीला, आसमानी और बैंगनी। यही जो है इंद्रधनुष का भी कलर होता है, ठीक है, इसी के अकॉर्डिंग। इधर बादल है तो बादल में आप स्काई ब्लू भर सकते हैं, ओके, आसमानी। आइए हम चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। तो नेक्स्ट पेज पर आपको दिया गया है अति लघु उत्तरीय असाइनमेंट दिया गया है, assignment number 1। Where does the rainbow make bridge. अच्छा, रेनबो जो है ब्रिज कहाँ बनाते हैं, तो अक्रॉस द रिवर, मतलब न, मतलब नदी के आर पार, ठीक है। Write the comparative and superlative degree of the following word. देखो कंपैरेटिव में एक्चुअली में क्या होता है, बेसिक तौर पर ई आर लगता है और सुपरलेटिव में ई एस टी लगता है। तो जैसे ग्रेटर का ग्रेटर हो जाएगा, वाइस का वाइजर, और ई एस टी लग जाएगा तो सुपरलेटिव डिग्री बन जाएगा, यानी ग्रेट, ग्रेट महान, उससे महान, सबसे महान, ठीक है, ये सब होता है।
अब आपको क्या करना है, इन लाइनों को क्रम से जमाना है, याद रखना, और क्रम से जमा के इधर लिखना है। तो मैं आपको बता दूं, जहां मैंने नंबर डाला है, जैसे कि यहाँ जहाँ मैंने तीसरे पर पहला नंबर डाला है ना, तो वो आप सबसे पहले लिख देंगे, फिर आप दूसरी लाइन लिख देंगे, फिर ये वाली और फिर ये वाली, ठीक है। तो इस तरह से आपकी जो क्रम से जो लाइनें हैं वो जम जाएंगी, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पर। पार्ट का नाम है द क्राउडेड ट्रेन, ठीक है, भीड़ वाली ट्रेन, ओके। तो where did Vinod go, Vinod कहाँ गया, तो इंदौर, ठीक है। Where did Vinod decide to travel, उसने क्या डिसाइड किया सफ़र करने के लिए, तो by AC class, AC class से डिसाइड किया क्योंकि अदर क्लासेस में बहुत सारी भीड़ थी। How was the young man's coat, young man जो आया था कोच में उसका कोट कैसा था, तो tight and short at the back, ठीक है, बहुत टाइट था और पीछे से छोटा था। How did the other passenger appear in the coach, the other passenger in the coach appear to be a rich businessman, कैसे लग रहे थे, बहुत बड़े व्यवसायी, ठीक है, क्योंकि अब एसी क्लास था। What did Vinod notice, तो विनोद ने क्या नोटिस किया, he notice that there were there were some vacant seat in the AC classes coach. उसने नोटिस किया कि एसी कोच में कुछ जगह जो है खाली है बैठने के लिए, ठीक है। अगला क्या है देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, when did TT appear, तो कब टीटी अपीयर हुआ। Vinod thought he would be able to travel without a ticket but just after half an hour the TT appeared, ठीक है। अगला है why was Vinod surprise, तो विनोद सरप्राइज यानी आश्चर्यचकित क्यों हुआ, तो देखो Vinod was surprise to see such a man in AC coach. He recalled how crowded the train was but he wondered if the young man would be able to pay the fare of AC class. मतलब यह जो व्यक्ति है वो एसी क्लास का टिकट देने में सक्षम है, यही जो है उसको सरप्राइजिंग बात लगी। अगला है असाइनमेंट नंबर टू, क्वेश्चन नंबर पहला अति लघु उत्तरीय है, how was train, कैसी थी ट्रेन, ओवर क्राउडेड, मतलब बहुत भीड़ भाड़ वाली। Who jumped into the coach just as a train was start, मतलब जैसे ही ट्रेन चलने लगी कौन आया, तो एक पुअरली ड्रेस्ड यंग मैन जो है उस ट्रेन में इंटर हुआ, ठीक है। ये तो आप कर ही लेंगे, इसमें कुछ नहीं करना है आपको। प्रीफिक्स यानी उपसर्ग और सफिक्स मतलब होता है प्रत्यय, ठीक है। तो इधर आपको क्या करना है, प्रत्यय उपसर्ग के लिए बोला गया है री, जैसे री राइट, तो इधर आप लिख देंगे री, ये तो मैंने लिख ही दिया है री लगा के, इनका अर्थ भी लिखना है, ठीक है। तो जो अगेन लगा है तो इसमें अगेन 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 लगा दें। इधर आपको नोट लगा है शुरुआत में तो नोट लगा दे, जैसे कि नोट, नोट ऑफिशियल, नोट तो मैंने लगा दिया, इन्हीं को आपको लिखना है इधर, ठीक है। नोट ऑफिशियल, नॉट हैप्पी, इस तरह से। नेक्स्ट चैप्टर है the lost camel. Lost camel मतलब कि खोया हुआ ऊंट। अब ये कहानी बहुत बढ़िया है, ठीक है। इसमें एक बुढ़े जो अपने दिमाग, जो बूढ़ा व्यक्ति है जो अपने दिमाग का यूज करता है, ठीक है, अपने दिमाग की आंखों से देखता है और वो बता देता है कि आपका घोड़े की परिस्थिति या स्थिति हालत कैसी है।
तो खोए, जिनका खो जाता है ऊँट, वो सोचते हैं कि इसी ने चुराया है, तो उसको वो खलीफा के पास ले जाते हैं। Whom did the owner catch hold, ठीक है, द ओल्ड मैन, किसको पकड़ा उसने? ओल्ड मैन को पकड़ा, ठीक है। Where did the owners drag the old man? The Khalifa's court, कहाँ ले गए? खलीफा कोर्ट में। Who were carrying fallen grains of the wheat ant, ठीक है, आंट जो है वो गेहूँ जो गिर गया था उसको लेकर चल रही थी। What are the merchant doing in the desert, क्या कर रहे थे? तो two merchants were searching for their lost camel in the desert, मतलब वो अपने खोए हुए ऊँट को ढूंढ रहे थे। How did the old man know that the camel was lame, कैसे पता चला ओल्ड मैन को कि जो कैमल है वो लंगड़ा है? तो he looked at the footprint on the sand and one of them could hardly be seen, मतलब उसने उनके पाँव के निशान देखे रेत पर, लेकिन उसमें से एक जो है बहुत ही मुश्किल से दिख रहा था, तो वो समझ गया कि वो एक पैर से लंगड़ा है, ठीक है। अगला है why did the Khalifa not punish the old man, ठीक है, नॉट पनिश मतलब खलीफा ने पनिश क्यों नहीं किया ओल्ड मैन को? The Khalifa did not punish the old man because he had made wise, क्योंकि उसने अपनी बुद्धि का उपयोग किया था। Use of his eyes look at things, यानी चीज़ों को देखने के लिए उसने अपनी बुद्धि का उपयोग किया, इसलिए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, why did the owners get angry with the old man, मतलब जो ऊँट के मालिक थे वो क्यों गुस्सा हो गए? देखो द मर्चेंट्स थॉट, उनने सोचा, मर्चेंट व्यापारियों ने, that the old man had seen the camel because he gave the real information to the merchants about the camel, मतलब उनने सोचा कि जी ऊँट के बारे में सही जानकारी दे रहा है, इसलिए इसी ने जो है हमारा जो है ऊँट चुराया है, इसलिए वो लोग उससे गुस्सा हो गए, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन आपका असाइनमेंट नंबर थ्री में क्या है, देखिए नेक्स्ट पेज पर कि in which eye camel was blind, कौन सी आंख से जो कैमल था अंधा था, तो लेफ्ट आई, कौन सी? लेफ्ट आई। अगला है how did the old man know the camel was lame, कैसे उसने पहचाना कि जो कैमल है वो लंगड़ा है? देखो because he looked at the footprint on the sand, उसने रेत में फुटप्रिंट देखे उसके पैर के निशान, उसमें से एक जो है वो कम दिख रहा था, तो उसने पहचान लिया कि वो लंगड़ा है, ठीक है। At the last what did Khalifa say to the merchant, और अंत में खलीफा ने क्या बोला मर्चेंट से? The Khalifa say this man has made use of his eye to look the things, उसने अपनी आंखों का इस्तेमाल किया है, दिमाग की, बुद्धि का इस्तेमाल किया है। आप भी बुद्धि का इस्तेमाल करो और जाकर देखो अपना ऊँट कहाँ है, ठीक है। अगला चैप्टर है द ओलंपिक चैंपियन, ठीक है, लेसन नंबर एट। इसमें ये कहानी भी बहुत बढ़िया है, इंस्पायर्ड है, मतलब कि हमें प्रेरणा देती है, ठीक है। In how many years और ओलंपिक्स गेम हेल्ड, मतलब कि कितने साल में एक बार जो है ओलंपिक्स गेम ऑर्गेनाइज किया जाता है, तो once in every four year, चार साल में एक बार। When was Olympic festival festival in Greece held, तो ग्रीस में कब, तो in seven seven six B C, ठीक है।
Where was Bobby Pearce born, कहाँ हुए थे? तो सिडनी इन ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में इनका जन्म हुआ था बॉबी पियर्स का। Which bird came into the path of Bobby's boat in, जब ओलंपिक की रेस हो रही थी तो एक डकलिंग और डक मतलब बतख और बतख के बच्चे उनके रास्ते में आ गए थे। What did the Dutch newspaper write about Bobby Pearce, तो डच न्यूज़पेपर ने क्या लिखा बॉबी पियर्स के बारे में? तो the Dutch newspaper were write he won the goodwill of the children of Amsterdam, मतलब उसने बच्चों के दिल को जीत लिया, ठीक है। अगला क्या है देखिए, देखिए अच्छा काम करने वालों के साथ यही होता है, ठीक है। For how many years did Bobby Pearce complete in race, ठीक है, तो from the age of 6 Bobby Pearce complete in race for 33 years, ठीक है। अगला है why are the games called Olympics game, क्यों कहा जाता है ओलंपिक गेम को? देखो, an Olympic sport festival was held in Greece in 776 BC at Olympia, है ना, ओलंपिया में सबसे पहले हेल्ड किया गया था, organise, so it was called the Olympic games, ठीक है। असाइनमेंट नंबर 4 में at what age did Bobby Pearce यानी जो win the first race, first race कब उनने विन की? तो at the age of six, six जब वो 6 साल का था। Where did Bobby Pearce see duck and her duckling, कहाँ देखा? अक्रॉस द वाटरवे, ठीक है, कि वो पार कर रही है पानी को। यूज द इंफॉर्मेशन, अच्छा इनके अकॉर्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन लिखना है, जैसे at the age of 6 क्या हुआ, तो ही वोन द फर्स्ट रेस, ठीक है। At the age of twenty, twenty year में क्या हुआ, तो ही was sculling champion of Australia. Kind, Bobby is that kind of man, वो वैसे भी, अ, जब इतना जो ओलंपिक की जो न्यूज थी, जब दोस्तों को बताया गया तो दोस्त कहने लगे इसमें कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि बॉबी पियर्स ऐसा वास्तव में है, ठीक है। 1945 में तो ही stopped taking part in sport, है ना, अब उसने, अ, बंद कर दिया स्पोर्ट्स में भाग लेना, ठीक है, 1945 में। आइए चलते हैं अब हम नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज पर है नेक्स्ट चैप्टर, पार्ट का नाम है लोहरी। लोहरी एक जनवरी में मनाया जाने वाला त्यौहार है, ठीक है बच्चों, कहाँ पर? नॉर्थ इंडिया में, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या कहा गया है, what consumes a lot of wood, तो क्या है? बॉनफायर, ठीक है। What is the Lohri time, कौन सा टाइम होता है? जनवरी का। Which things make a ornaments, तो नट एंड स्वीट मीट्स लिखा है, स्वीट्स मीट्स, ठीक है। इसको आप कुछ आपको अगर समझ में नहीं आता है थोड़ा बहुत तो आप अपनी, अ, बुक की सहायता से भी आप अपने सॉल्व कर सकते हैं, वो और अच्छी बात भी है करना, और मैं तो चाहता हूँ कि आप बुक की सहायता से ही सॉल्व करें बच्चों, ठीक है। Which festival do you like most, I like Deepavali. अब जो भी आपको पसंद हो तो यहाँ दीपावली काट के वो त्यौहार का नाम आप लिख दें, ठीक है। What do you have, uh, in our land, ठीक है, तो we have lovely customs in our land, ठीक है, क्या है अपने, अ, ज़मीन पर, तो lovely customs.
How does the air get polluted, कैसे जो हवा है प्रदूषित होती है, तो air get polluted from the smoke, यानी धुएँ के कारण जो है एयर पॉल्यूशन होता है। अगला है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में इस तरह से आपको कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं, इन पंक्तियों को आपको इसी बॉक्स में जमाना है बच्चों। तो इसमें कोई भी इधर उधर नहीं है, सब एज वेल एज पंक्तियाँ जमी हुई हैं सेम, तो इन्हीं को आपको पहली इधर जमाना है, है ना, पहली जमा दीजिए, दूसरी आपको यहीं जमाना है दूसरे नंबर पर, तीसरी आपको तीसरे नंबर पर जमाना है, ठीक है। तो आप जैसा भी लिखा है वैसे ही बॉक्स बाइज बॉक्स लिख दें, इसमें कोई भी बदलाव नहीं है, ठीक है। अगला क्या है देखिए, अगला है next assignment number 5, what is the poem about. Poem किसके बारे में है? The poem is about to Lohri in a festival, Lohri के बारे में है। What should we burn instead of wood to celebrate Lohri, हम क्या जला सकते हैं लकड़ी के अलावा, है ना, लकड़ी के स्थान पर। तो वी बर्न our hatred, हम अपनी नफरत को जला सकते हैं लकड़ी के, है ना, स्थान पर। How can we celebrate Lohri in better way, कैसे हम लोहड़ी को मना सकते हैं अच्छे तरीके से। तो Lohri can be celebrate by burning our hatred in the better way, मतलब हम अपनी नफरतों को जलाकर एक और अच्छे तरीके से लोहड़ी का त्यौहार जो है मना सकते हैं। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर, और पेज नंबर है आपका 73, ठीक है, देख लीजिए, मिला लीजिए 73 पेज नंबर। पाठ का नाम है वन वे टिकट, है ना, एक तरफ का टिकट। तो बच्चों इसका पहला क्वेश्चन है, who is the eldest, uh, friend among the all. जितने भी 4-5 लोग थे, है ना, गिट्टू था, किस्तो था, बिस्नी थी, कृष्णा था, इनमें सबसे बड़ा कौन था, है ना। तो कृष्णा जो है सबसे बुद्धिमान भी था और बड़ा भी था। What role does Gittu play, क्या गिट्टू का रोल था? तो Gittu gather news and gossip, वो खबर को और गपशप यानी गप्पों को इकट्ठा करता था और लोगों को सुनाता था। Who is chatter box, यानी चैटर बॉक्स मतलब बोलने वाला, तो Bisni is a chatter box, ठीक है। How can we say Krishna was wise, कैसे कह सकते हैं कृष्णा वाइज यानी बुद्धिमान था? तो ही सॉल्व्स एवरीवन्स प्रॉब्लम, वह सभी की मुश्किलों को, परेशानियों को सॉल्व करता था, तो हम कह सकते हैं कि वह एक बुद्धिमान था। What do you, what do they do to inform their parents, ठीक है, उनने क्या किया अपने पेरेंट्स को इन्फॉर्म करने के लिए? तो they call the postman on the telephone to inform their parents, मतलब उनने टेलीफोन पे किसको, पोस्टमैन को बुलाया और इन्फॉर्म किया। What did their mother give him, उनकी माँ ने उनको क्या दिया? तो the few things to eat on the way, रास्ते में कुछ खाने के लिए उनकी माँ ने उनको दिया, ठीक है। अगला क्या है देखिए, अगला है पेज नंबर, पेज नंबर कौन सा है देख लेते हैं बच्चों। पेज नंबर है आपका 74। कहा गया है पहला क्वेश्चन दीर्घ उत्तरीय है, what does the fair have for children, ठीक है, मेले में क्या क्या था बच्चों के लिए? तो it has caterpillar train ride, मतलब है ना कैटरपिलर ट्रेन थी राइड करने, सवारी करने के लिए।
The cars that you can drive through a maze and there are horse ride too. You can see real fish in a small aquarium, merry go round, giant wheel and हंसी घर। ठीक है, तो इस तरह से बच्चों के लिए ये सब चीज़ें थी। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। तो असाइनमेंट नंबर 6 पर what does Kisto wear, Kisto ने क्या पहना था? तो ये लॉन्ग खादी कुर्ता जो है किस्तो ने पहना था। एक या दो शब्दों में आंसर देना है, तो इसको आपको बनाना है नाउन। नाउन फॉर्म बनाने के लिए कुछ नहीं करना है, कंडक्टर लिखा है तो ओ आर जोड़ दीजिए, कंडक्टर हो जाएगा। सॉल्व है तो सॉल्वर हो जाएगा, ठीक है, सॉल्वर ई आर लगा दीजिए बस। Describe any one of the five friend, आपको बताना है कोई एक जो आपको पसंद हो, एक के बारे में। तो देखो I like Krishna, ठीक है, कृष्णा के बारे में, Krishna because he is always clean and has a straight gait, वह हमेशा साफ सुथरा और बिल्कुल सटीक आंसर देता है। He solves every one problem, क्योंकि वह सबकी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, इसलिए हमें वह पसंद है। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर, और पेज नंबर है आपका 76, यानी 76 नंबर पेज नंबर है। लेसन नंबर 13 है, कहा गया है one way ticket. What was the cost of each ticket, क्या कॉस्ट थी प्रत्येक टिकट की? तो the rate 3 रुपया, 3 रुपये था प्रत्येक टिकट का। What did children opt to eat, क्या खाने के लिए ऑप्ट किया? जलेबीज, भजिया और कुल्फी, ये तीन चीज़ें जो है उनने। इनका सेकंड फॉर्म लिखना है, कीप का कैप, डेकोरेट का डेकोरेटेड, ठीक है, डेकोरेट मतलब होता है सजाना, कीप मतलब होता है रखना, ठीक है, तो सजाया और रखा। How much money did they need for their return journey, ठीक है, कितनी मनी चाहिए थी उनको लौटने के लिए? तो they need 10 rupees for their return journey, ठीक है। Why did Krishna call the train ride a joy ride, उसने क्यों बोला, ठीक है, तो देखो बच्चों उसने इसलिए बोला because it take as round fair to, उसने क्योंकि मेले की सवारी भी करवा दी पूरी, ठीक है। अगला क्या है, what did Gittu say at about eleven o'clock in the night, क्या बोला उसने? तो he says let's go and rest somewhere, चलो चलते हैं और कहीं आराम करते हैं। We can leave by the first bus in the morning, और हम सुबह की पहली गाड़ी से जो है घर पे निकल जाएँगे। इसके बाद आपको जो है इधर ये जो लिखा हुआ है किस्तु और कृष्णा का, अ, स्टेटमेंट दिया गया है, इसमें आपको पंक्चुएशन मार्क्स का यूज करके फिर से लिखना है। तो देखो मैंने इधर लिखा है, तो आप इधर ध्यान से देखें, इधर देखो मैंने अल-, कोमा लगाया है, इधर फुल स्टॉप लगाया है, ठीक है। तो आप इस तरह से इनको भी लिख सकते हैं, या फिर आप जाएँगे तो पेज नंबर आपको मिल जाएगा, ये दोनों पेज नंबर मिलेगा 93 पर, इन दोनों का स्टेटमेंट मिलेगा, तो उसी को आप नोट कर सकते हैं, ठीक है, पेज नंबर 93 पर। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। तो नेक्स्ट पेज पर असाइनमेंट नंबर 7 में how did the train look like, किस तरह से दिख रही थी ट्रेन? तो कैटरपिलर यानी कि कॉकरोच जैसी, कैटरपिलर मीन्स कॉकरोच, कैटरपिलर, इल्ली, इल्ली होती है कैटरपिलर में, ठीक है, तो इल्ली जैसी। What kind of seat did the merry go round, किस तरह की सीट थी? तो have decorated horse as a seat, यानी घोड़े की तरह, ठीक है। अगला है which ride do you like to have in a fair, a caterpillar ride और ए मेरी गो राउंड? तो I like the caterpillar ride because it is a joy and it takes us round as a fair too, ठीक है। अगला क्या है देखिए, नेक्स्ट चैप्टर है 14 और पेज नंबर है 79, ठीक है। कहा गया है व्हाट इज द, पार्ट का नाम है विजिट टू ओरछा। ओरछा जो है किस, अ, जिले में है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि जो ओरछा है वो अभी नया जिला बना है, सबसे आखिरी मध्य प्रदेश का, सबसे छोटा भी है, है ना, कम पॉपुलेशन में भी सबसे कम है। तो बताइए बच्चों कि वो कौन सा जिला है जिसमें ओरछा अभी है। पहले मैं बताऊं टीकमगढ़ जिले में था, अब बताइए आप किस जिले में है। देखो what is the meeting place of river called, तो जो रिवर जहाँ मिलती है उनको संगम बोलते हैं, कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है। Which river is not seen in Allahabad Sangam, तो इलाहाबाद संगम में सरस्वती जो नदी है वो हमको नहीं दिखती, गंगा और यमुना तो दिखती हैं, ठीक है, लेकिन सरस्वती होती जरूर है वहाँ पे। Name the two rivers that meet at Orchha, तो बेतवा एंड जामनी रिवर जो है ओरछा में मिलती हैं। Why were the temple of Orchha called Chhatri, Chhatri क्यों बोलते हैं ओरछा में जो टेम्पल है? तो because due to their form of structure, क्योंकि उनके स्ट्रक्चर की वजह से, उनके जो आकार है। What were the two basic style of painting, तो राजपूत एंड मुगल स्टाइल दो बेसिक स्टाइल है पेंटिंग की, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 80। Write the adjective of the following, तो देखो गुड का हो जाएगा गुडनेस का गुड, हेल्प का हेल्पफुल, स्किल का स्किलफुल, लेबर का लेबरियस और करेज का करेजियस, ठीक है। अगला क्या है देखिए, name the three different style of Rajput painting, Rajput painting की थ्री डिफरेंट स्टाइल, तो Rajput style of painting was further divided into three different style, Rajasthani, Kangra and Bundela, ठीक है। और जो छतरियां हैं वो बुंदेली स्टाइल की हैं, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज, पेज नंबर एक इक्यासी, assignment number 8। Who built the beautiful building of Orchha, किसने बनवाई? तो बुंदेलास किंग, यानी बुंदेला राजाओं ने ये जो छतरियां हैं वो बनवाई थी। What is the meaning of cenotaph, cenotaph का मतलब क्या है? The cenotaph at Orchha are called the chhatri, छतरी को ही सेनोटेप जो है बोला जाता है। Who built the chhatris and why, क्यों बनाई गई थी छतरियों, किन्ने बनाई थी? तो it was built Bundelas king, है ना, for tourist from all over the world came to see them, उनको, अ, कि पर्यटक आए उनको देखें, ठीक है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर, पेज नंबर 82, लास्ट लेसन है, पाठ का नाम है, अ, द क्वीन ऑफ झांसी, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का इधर, अ, वर्णन किया गया है, ठीक है। Who was Manu's father, Manu के पिताजी कौन थे? तो मोरोपंत तांबे मनु के पिताजी थे, मतलब रानी लक्ष्मीबाई के।
When was the first war of independence fight, यानी स्वतंत्रता संग्राम का पहला जो है आंदोलन हुआ अठारह सौ सत्तावन में, ठीक है। Write the name of, uh, adopted son of Rani Lakshmibai, क्योंकि रानी लक्ष्मीबाई का जो पहला पुत्र हुआ था वो तकरीबन तीन महीने के अंदर, अ, निधन हो गया था उसका, तो उनने जो है एडॉप्ट किया था, उसका नाम था दामोदर राव, ठीक है। Why did Bajirao call Manu as a Chhabili, Bajirao क्यों बोलते थे छबीली, है ना, मनु को? तो Bajirao call Manu as a Chhabili because she was very naughty, शरारती थी और एक्टिव टू, ठीक, चंचल थी, इसलिए उनको छबीली बोलते थे वो। अगला क्या है क्वेश्चन देखिए, Manu was inspired by some brave person, name any three of them, ठीक है। तो मनु जो है कई वीर, अ, महापुरुषों से प्रभावित थी, उनके नाम बताना है, तो अर्जुन, भीम, शिवाजी और महाराणा प्रताप, चार लिख दिए हैं, कोई भी तीन आप लिख सकते हैं। यहाँ पर आपको क्वालिटीज पूछी गई हैं, क्वालिटीज मतलब गुण, विशेषताएं किसकी, रानी लक्ष्मीबाई की। तो brave, courageous, bold, beautiful and intelligent, ये चार पांच विशेषताएं हैं उनकी। She often discuss serious politics matter with her father. What did she tell about the British, उनने क्या बोला ब्रिटिशर्स के बारे में? देखो, she said that they should not be coward and they should not tolerated with British, मतलब वो, अ, कायर नहीं है हम लोग, और हम भी ब्रिटिशर्स को जवाब दे सकते हैं यदि वो हम पर अत्याचार करेंगे, हम उनके अत्याचार नहीं सहने वाले, ठीक है। आइए नेक्स्ट पेज पर, तो वही आंसर है आपका पेज नंबर, अब चलते हैं 85 यानी 85 पेज नंबर पर, assignment number 9। Manu read the book with great interest of the Ramayana, name the other book. कौन सी बुक? रामायण, और उसकी दूसरी किताब कौन थी जो वो ग्रेट इंटरेस्ट के साथ पढ़ती थी, उसका नाम था भगवत गीता, ठीक है, Gita. What did Britishers not accept, क्या ब्रिटिशर्स ने एक्सेप्ट नहीं किया? तो the Britishers not accept the adopted son of Rani Lakshmibai, Rani Lakshmibai के एडॉप्टेड सन को उनने बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं किया। Which practice made Rani Lakshmibai different from women of her time, है ना, कौन सी प्रैक्टिस हैं जो उनको अलग, अ, करती थी वो उस टाइम की औरतों से। देखो बच्चों, सी प्रैक्टिसिंग हॉर्स राइडिंग, है ना, घुड़सवारी, शूटिंग, निशानेबाजी, रेसलिंग, है ना, पहलवानी, and all the martial art, और मार्शल आर्ट में भी, भी निपुण थी। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। तो नेक्स्ट पेज पर आपका कुछ नहीं है, और इधर एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा 7 संस्कृत का, इसका भी मैं जल्दी लेकर आऊँगा। तो तब तक के लिए वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में कंप्लीट सॉल्यूशन हो गया है बच्चों, तो टेक केयर, बाय बाय।